नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप कंप्यूटर में कुछ नया सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम HTML form पर checkbox को बनाना सीखने वाले हैं। checkbox यह हमारा HTML form tag से रिलेटेड थर्ड वीडियो है। पहले form tag के वीडियो में हमने form tag का इंट्रोडक्शन और form tag के साथ टेक्स्ट बॉक्स को बनाना सीखा था। दूसरे वीडियो में हमने form tag के साथ रेडियो बटन को बनाना सीखा था। आज के वीडियो में हम form tag के साथ checkbox को बनाना सीखने वाले हैं। checkbox, checkbox जो कि आपको मल्टीपल ऑप्शन एक साथ सेलेक्ट करने की सर्विस प्रदान करता है। यदि आपके form में कोई ऐसी फील्ड है जिसमें आप एक साथ मल्टीपल ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं तो उसके लिए यूज किया जाता है checkbox का। checkbox मतलब एक स्क्वायर शेप का बटन होता है, जैसे कि यहां पर हमने एग्जाम्पल में कुछ सब्जेक्ट की लिस्ट तैयार करी है। हमारी लिस्ट में चार प्रकार के ऑप्शन हैं, जावा, HTML, पाइथन और सीएसएस। स्टूडेंट या कैंडिडेट हमारे form में चार प्रकार के सब्जेक्ट को पढ़ सकता है, सिलेक्ट कर सकता है। तो कोई स्टूडेंट एक सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर सकता है, कोई स्टूडेंट दो सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर सकता है, कोई स्टूडेंट तीन सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर सकता है, या कोई स्टूडेंट चारों सब्जेक्ट को भी सिलेक्ट कर सकता है। मतलब जो checkbox होते हैं वह एक साथ मल्टीपल सिलेक्ट किए जा सकते हैं, जबकि रेडियो बटन एक बार में केवल एक ही सिलेक्ट होता है। तो जब हमें मल्टीपल ऑप्शन में से किसी एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना होता है तब हम रेडियो बटन का उपयोग करते हैं, और यदि मल्टीपल ऑप्शन को एक साथ सिलेक्ट करना होता है तो हम checkbox का उपयोग करते हैं। आज की वीडियो में हम checkbox को बनाना सीखने वाले हैं। पहले हम समझ लेते हैं कि checkbox होता क्या है। यह हमारा form tag से रिलेटेड थर्ड कंट्रोल है। पहला कंट्रोल हमने पढ़ा है टेक्स्ट बॉक्स, दूसरा कंट्रोल हमने पढ़ा है रेडियो बटन, और तीसरा कंट्रोल आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं checkbox. checkbox क्या होता है? checkbox एक स्क्वायर बटन होता है, मतलब इसका शेप चौकोर होता है, स्क्वायर शेप में होता है। जब मल्टीपल ऑप्शंस को एक साथ सिलेक्ट करना होता है तब checkbox का उपयोग किया जाता है। यदि आप अपने form में कोई ऐसी फील्ड दे रहे हैं जिस फील्ड में मल्टीपल ऑप्शन को सिलेक्ट किया जा सकता है तो आप वहां पर checkbox का उपयोग कर सकते हैं। checkbox को क्रिएट करने के लिए इनपुट टैग का उपयोग किया जाता है। यदि आप checkbox को बनाना चाहते हैं form पर, HTML form के अंदर यदि आप checkbox को बनाना चाहते हैं तो आप इनपुट टैग की हेल्प से इसको बना सकते हैं। इसको बनाने का सिंटैक्स क्या होता है? आपको इनपुट टैग को ओपन करना है, इसका एक एट्रीब्यूट लगाना है टाइप।
इनपुट टाइप इक्वल टू आपको देना है checkbox. Checkbox मतलब हम checkbox को बनाना चाहते हैं, स्क्वायर शेप का बटन बनाना चाहते हैं। यदि आप input type equal to text box लिखते हैं तो टेक्स्ट बॉक्स बन जाता है। Input type equal to radio लिखते हैं तो रेडियो बटन बन जाता है। इसी प्रकार से यदि आप input type equal to checkbox लिखते हैं तो हमारे सामने एक checkbox बनकर आ जाता है। आपको प्रत्येक checkbox का एक नाम भी देना होता है। हर checkbox को पहचान देने के लिए उसका एक नाम दिया जाता है और checkbox की क्या वैल्यू आप सर्वर पर सेंड करना चाहते हैं। यदि आपका HTML form किसी डेटाबेस सर्वर से लिंक हो जाता है तो किस checkbox की क्या वैल्यू आप सर्वर पर सेंड करना चाहते हैं, वह वैल्यू आप वैल्यू एट्रीब्यूट के साथ दे सकते हैं। तो checkbox को बनाने के लिए इनपुट टैग को लगाना होगा, इनपुट टैग के साथ टाइप में देना होगा checkbox. यहां पर हम आज के एग्जाम्पल में चार प्रकार के checkbox बनाने वाले हैं जो कि चार सब्जेक्ट के लिए हम यूज करेंगे। तो अभी हमने checkbox का इंट्रोडक्शन समझा, checkbox का सिंटैक्स समझा। अब चलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड पर और HTML form के अंदर checkbox को बनाकर देखते हैं। तो अब हम अपने विजुअल स्टूडियो कोड एडिटर में आ गए हैं, जहां पर हम HTML का एक form बनाने वाले हैं जिस पर हम चार प्रकार के checkbox क्रिएट करेंगे। हमने यहाँ पर अपने HTML प्रोजेक्ट फोल्डर को ओपन किया है। यह हमारा HTML प्रोजेक्ट फोल्डर है जिसमें हम सभी प्रकार के HTML प्रोग्राम बनाते हैं। इसी प्रोजेक्ट फोल्डर में हम एक न्यू फाइल को ऐड करने वाले हैं। तो हमने न्यू फाइल ऑप्शन पर क्लिक किया, हमारे प्रोजेक्ट में एक न्यू फाइल ऐड हो जाती है। आज का प्रोग्राम हम बनाने वाले हैं checkbox के लिए, तो हमने प्रोग्राम का नाम भी दिया है checkbox डॉट HTML। हमारा जो आज का प्रोग्राम होगा उसका नाम हमने दिया है checkbox डॉट HTML। इस प्रोग्राम में हम पहला टैग लगाते हैं HTML टैग, जो कि एक रूट टैग होता है। अदर सभी टैग इसी टैग के अंदर लगाए जाते हैं। सेकंड टैग हम लगाने वाले हैं यहाँ पर हेड टैग। हेड टैग में हमारे वेब पेज से संबंधित मेटा डेटा को स्टोर किया जाता है। थर्ड टैग हम यहाँ पर लगाने वाले हैं टाइटल टैग। टाइटल टैग में आप अपने वेब पेज का कोई भी एक टाइटल सेट कर सकते हैं। यह टाइटल वेब ब्राउजर के टाइटल बार में डिस्प्ले किया जाता है। तो फॉर एग्जाम्पल आज के प्रोग्राम का हमने टाइटल दे दिया है checkbox. जब हमारा प्रोग्राम रन होगा तो वेब ब्राउजर के टाइटल बार में यह टाइटल डिस्प्ले किया जाएगा। इसके बाद हम टाइटल टैग को क्लोज करते हैं, हेड टैग को क्लोज करते हैं। अब हम ओपन करेंगे बॉडी टैग को। बॉडी टैग जो कि हमारे वेब पेज की एक्चुअल इंफॉर्मेशन को, एक्चुअल कंटेंट को स्टोर करता है। तो हमें बॉडी टैग के अंदर आज एक form क्रिएट करना है। तो हमने form tag को ओपन किया, form tag को क्लोज कर दिया। form के अंदर आज हम checkbox बनाने वाले हैं, लेकिन जो checkbox हैं वह सभी सब्जेक्ट के लिए बनेंगे। तो पहले हम एक हेडिंग दे देते हैं जो कि है हमारी सब्जेक्ट। इसके बाद हमें checkbox को नीचे वाली लाइन पर बनाना है, नेक्स्ट लाइन पर बनाना है, तो हम यहाँ पर लगाते हैं BR टैग को। BR टैग मतलब ब्रेक रो। पहले हमारे form में सब्जेक्ट हेडिंग प्रिंट होगी, फिर लाइन को चेंज किया जाएगा और जो भी अब हम टाइप करेंगे वह हमें न्यू लाइन पर दिखाया जाएगा। तो हमें checkbox बनाना है। checkbox को बनाने के लिए हम इनपुट टैग का यूज करने वाले हैं। इनपुट के साथ एट्रीब्यूट लगाएंगे हम टाइप, और टाइप में यहां पर आज हम देते हैं check box. Input type equal to check box. इससे हमारे form पर एक checkbox बन जाएगा। आपको सभी checkbox का एक नाम भी देना होता है। checkbox को किस नाम के द्वारा पहचाना जाएगा वह नाम आपको यहां देना होता है। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने पहले checkbox का नाम दे दिया है C1। इसके बाद आपको वैल्यू एट्रीब्यूट को लगाना है। वैल्यू एट्रीब्यूट मतलब जब यूजर checkbox 1 को चेक करेगा, टिक करेगा, तो क्या वैल्यू सर्वर पर सेंड होगी। तो फॉर एग्जाम्पल हम पहले checkbox के लिए सर्वर पर वैल्यू भेजना चाहते हैं जावा। पहला सब्जेक्ट हमारा क्या है? जावा। यह वैल्यू checkbox को टिक करने पर सर्वर पर सेंड की जाती है। यदि आपका HTML form किसी डेटाबेस सर्वर से लिंक है तो यह वैल्यू सर्वर पर सेंड की जाएगी। अब आपको checkbox के साथ जो डेटा डिस्प्ले करना है वह आपको ब्रैकेट के बाहर टाइप करना होता है। यहां पर हम जो पहला checkbox बनाएंगे उसके साथ हमें हेडिंग क्या डिस्प्ले होगी? जावा। और यह जो अंदर हमने जावा वैल्यू दी है यह सर्वर पर सेंड की जाती है। तो इससे हमारा पहला checkbox बन जाएगा। अब दूसरा checkbox हमें सेकंड लाइन पर बनाना है, तो हमने यहां पर BR टैग को लगाया। सेकंड checkbox को बनाने के लिए हम फिर से लगाते हैं इनपुट टैग को, इसका टाइप एट्रीब्यूट लगाते हैं और टाइप में दे देते हैं हम checkbox. इससे हमारा दूसरा checkbox बनेगा। इसका नाम दे देते हैं फॉर एग्जाम्पल हम C2। हर checkbox का अपना एक नाम होगा, इसकी भी हमें एक वैल्यू देनी होगी। तो फॉर एग्जाम्पल हमारा जो सेकंड checkbox है उसकी वैल्यू हमने दे रही है यहां पर Python. Second check box, second subject हमारा है पाइथन। दो checkbox बन गए। इसके बाद हम तीसरा checkbox न्यू लाइन पर बनाना चाहते हैं तो यहां पर BR टैग को लगाएंगे। अब यदि हम यही checkbox बार बार बनाना चाहते हैं तो इस लाइन को हम कॉपी करेंगे और यहां पर पेस्ट कर लेते हैं। अब हमें यहां पर केवल checkbox का नाम चेंज करना होगा, तो यह हो गया हमारा checkbox 3। इस checkbox 3 के साथ हम वैल्यू देना चाहते हैं HTML। तीसरा सब्जेक्ट हमारी लिस्ट में जो है वह है HTML, तो हमने तीसरा सब्जेक्ट टाइप कर दिया। इसके बाद इसके बाद हम जो नेक्स्ट checkbox बनाएंगे वो न्यू लाइन पर बनाएंगे, तो हम BR टैग को लगाते हैं। एक बार और अपनी लाइन को, सेम लाइन को प्रिंट करते हैं, पेस्ट कर देते हैं। यहां पर लास्ट checkbox का नाम हमने दे दिया C4, और जो हमारा लास्ट checkbox है उसके साथ हम वैल्यू देना चाहते हैं CSS। जो हमारा लास्ट सब्जेक्ट होगा वह होगा CSS।
तो हमने यहाँ पर चार बार इनपुट टैग को लगाया है और इनपुट का एट्रीब्यूट यूज किया है टाइप, जो कि checkbox को बनाएगा। हर checkbox का हमने एक नाम सेट किया है, हर checkbox की हमने एक वैल्यू सेट करी है। यह वैल्यू सर्वर पर जाएगी और जो बाहर हमने वैल्यू दी है यह हमें form पर डिस्प्ले की जाती है। इसके बाद हम form tag को क्लोज करेंगे, बॉडी टैग को क्लोज करेंगे, लास्ट में html टैग को क्लोज करेंगे। हम अपने प्रोग्राम को सेव करते हैं, प्रोग्राम में राइट क्लिक करेंगे, ओपन विथ लाइव सर्वर से प्रोग्राम को रन करेंगे। कुछ ही समय में सर्वर ऑन होगा और हमारे प्रोग्राम का आउटपुट हमें डिस्प्ले किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं यह हमारे प्रोग्राम का आउटपुट है। हमने अपने प्रोग्राम में टाइटल टैग के साथ जो टाइटल दिया था checkbox, वह हमें वेब ब्राउजर के टाइटल बार में डिस्प्ले किया जा रहा है। हमने एक सब्जेक्ट हेडिंग दी थी तो वह सब्जेक्ट हेडिंग प्रिंट हुई। फिर हमने इनपुट टैग की हेल्प से चार प्रकार के checkbox बनाए थे, चारों checkbox हमारे सामने डिस्प्ले हो रहे हैं। आप किसी एक checkbox को चेक कर सकते हैं, दो checkbox को चेक कर सकते हैं, तीन checkbox को चेक कर सकते हैं, या फिर एक साथ चारों checkbox को भी चेक कर सकते हैं। checkbox ऐसा कंट्रोल होता है जो एक साथ मल्टीपल सिलेक्शन करने की सर्विस प्रदान करता है, लेकिन जो रेडियो बटन होता है वह केवल एक बार में एक ऑप्शन को सिलेक्ट करने की सर्विस प्रदान करता है। तो यदि आपके form में कोई ऐसी फील्ड है जहां पर आप मल्टीपल वैल्यू को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो वहां पर आप checkbox का उपयोग कर सकते हैं। आज की वीडियो में हमने HTML form पर checkbox को बनाना सीखा। आप इसको प्रैक्टिकली यूज करके देखें। आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।